Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. तो गाइस, कच्चों आमों को देख के मुँह से पानी तो ज़रूरी निकलते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा खट्टे और मीठे दोनों होते हैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ इस आम का बहुत ही प्यारा खट्टी मीठी सी चटनी। सबसे पहले आमों को अच्छी तरह से छील के उसके बाद पानी में रख देना है पाँच मिनट के लिए। जब ये अच्छी तरह से धो लो, उसके बाद इसे बारीक अच्छी तरह से पतले पतले करके आप कट कर सकते हो, आप अपने अनुसार यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ थोड़ी सी इलायची, क्योंकि ये डालने से इसमें टेस्ट बहुत ही प्यारे आते हैं। तो यहाँ पे एक कढ़ाई लेनी है और उसमें थोड़ी सी तेल रखना है। फिर मैंने जो बहुत ही पतले पतले आमों को काट के रखे थे उसे धो के और इस तेल में रख देना है। करीबन पाँच मिनट तक इसे अच्छी तरह से भूनना है ताकि इसका जो कलर हो वो बहुत ही प्यारे रेडिश कलर का आ जाए। आम के सीज़न में ये तो हर घर में बनता है और मेरे घर में तो ज़रूर ही बनता है, क्योंकि ये मुझे खाना बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं और इसका जो टेस्ट आती है थोड़ी खट्टी और थोड़ी मीठी, इसलिए मैं इसे ज़रूर बनाती हूँ। और यहाँ पे थोड़ी सी पानी ऐड करना है, आप अपने अनुसार डाल सकते हो, आपका जितना भी आम का हो उस अनुसार। फिर थोड़ी सी यहाँ पे डालेंगे हल्दी। हल्दी तो मैं यहाँ पे बस कलर के लिए दी हूँ ताकि इसका कलर बहुत ही प्यारा आ सके। तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी डाल रही हूँ मिर्ची का पाउडर, क्योंकि थोड़ी सी तीखा होना भी बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ चीनी, आप चीनी अपने अनुसार डाल सकते हो, थोड़ा ज़्यादा जो भी हो आपको जिस अनुसार खाना हो। और यहाँ पे इसे चलाते रहना है। उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ इलायची। इलायची डालने से इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। तो इसे थोड़ी देर चलाने के बाद फाइनली जाके मेरा आम का जो है खट्टी मीठी सी चटनी रेडी है। और इसे मैं निकाल लेती हूँ एक छोटी सी प्लेट में। तो गाइस, आप प्लेट देख ही रहे हो कितनी प्यारी प्लेट है। तो चलो मैं यहाँ पे निकाल के दिखा रही हूँ और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और ऐसे ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Subscribe for more.